गाइस, जितना रोल futures and options में टेक्निकल्स और फंडामेंटल्स का होता है, उतना ही रोल होता है रिस्क मैनेजमेंट और मार्जिन मैनेजमेंट का, specially if you are an option seller. अब कॉल ऑप्शन को कैसे हेज करते हैं उसके ऊपर तो मैंने ऑलरेडी एक वीडियो डाल दी है जो कि आपको यहाँ पे आई बटन में मिल जाएगी। लेकिन आज हम बात करेंगे कि अगर पुट इन द मनी हो जाती है और आप डिलीवरी लेना चाहते हैं तो आपके पास क्या-क्या ऑप्शंस हैं। ऑल्दो दोस्तों ये जो वीडियो आई बटन में आएगी हेजिंग वाली, ये वीडियो को आप पुट में भी लगा सकते हैं और अपनी पुट को भी हेज कर सकते हैं। लेकिन इस वीडियो में हम सिर्फ बात करेंगे उन लोगों के लिए जो डिलीवरी लेना चाहते हैं, जो हेजिंग वगैरह नहीं करना चाहते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है दोस्तों, सो इस वीडियो को एंड तक देखना। अगर आप बिगिनर हैं तो आपके लिए तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कुछ लोगों को ये वीडियो ऐसा लग सकता है कि ये उनको ऑलरेडी पता हो। सो दोस्तों जो इसमें मैं आपको ऑप्शंस के बारे में बताना चाहता हूँ, ऑप्शन मतलब आपके पास डिलीवरी के जो ऑप्शंस हैं उनको मैं तीन पार्ट्स में बांटता हूँ। उसको मैं बांटता हूँ one A, option one A और उसके अलावा ऑप्शन वन बी। ये वन ए वन बी क्यों है? क्योंकि ये काफ़ी सिमिलर हैं, इसीलिए मैं इनको वन ए वन बी बोल रहा हूँ। और एक आपके पास है ऑप्शन टू। सो ये तीनों सिनारियोज हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों option number one A. One A सबसे ईजी है दोस्तों, अगर आपके पास फंड्स हैं तो वन ए सबसे ईजी ऑप्शन है। अब वन ए क्या ऑप्शन है, इसमें आपको क्या करना है दोस्तों, अगर आपकी पुट इन द मनी हो जाती है और अगर आपको लगता है कि ये एक्सपायरी तक आउट ऑफ मनी नहीं होने वाली है तो आपको अपने ब्रोकर के अकाउंट में सीधे फंड्स ऐड करके रख देने हैं। ये फंड्स ऐड करके रख देने हैं। जब क्या होगा, जब आप एक्सपायरी आ जाएगी और आपकी जो पुट है वो इन द मनी एक्सपायर होगी, अगर put in the money expire हो जाएगी तो आपका ब्रोकर अपने आप ये फंड्स आपके अकाउंट से डिडक्ट कर लेगा और आपको डिलीवरी दे देगा। और ये जो डिलीवरी है आपको ये किस प्राइस पे मिलेगी, ये डिलीवरी अगर आपने हमारी ऑप्शंस की सीरीज देखी है तो आपको पता होगा, ये डिलीवरी आपको मिलेगी जिस स्ट्राइक प्राइस की पुट आपकी इन द मनी हुई है उसी प्राइस पे आपको इसकी डिलीवरी मिल जाएगी और आपको इसमें कुछ नहीं करना पड़ेगा। ये सारा जो गेम है, ये सारा जो खेल है, ये ऑटोमेटिकली आपके ब्रोकर द्वारा किया जाएगा। लेकिन हाँ दोस्तों, इसमें आप एक चीज़ ध्यान रखना कि हो सकता है कुछ ब्रोकर्स फिजिकल सेटलमेंट अलाउ नहीं करते हैं, तो अगर आपका ब्रोकर फिजिकल सेटलमेंट अलाउ नहीं करता है तो वो एक्सपायरी वाले दिन आपकी जो पोजीशन है इसको स्क्वायर ऑफ कर सकता है। सो अगर ऐसा है तो आपके लिए जो ऑप्शन नंबर वन बी है वो आपके काम आएगा। अगर आपका ब्रोकर फिजिकल सेटलमेंट कराता है तो आपके लिए सबसे ईजी तो है कि आप फंड्स डाल के रखिए और पुट को इन द मनी हो जाने दीजिए, आप कुछ मत करिए, वो एक्सपायर हो जाएगी पुट इन द मनी और आपका जो ब्रोकर है आपको ऑटोमेटिकली डिलीवरी दे देगा। अब मैं Zerodha यूज़ करता हूं तो दोस्तों Zerodha तो फिजिकल सेटलमेंट कराता है, तो Zerodha में आप ये सब कर सकते हैं। और अगर आपके पास Zerodha का अकाउंट नहीं है तो आपको नीचे पिन कमेंट में लिंक आ रहा होगा, वहां से क्लिक करके अपना अकाउंट भी खोल सकते हैं। तो ये तो दोस्तों सबसे ईजी तरीका है। इसमें दिक्कत क्या है दोस्तों, इसमें आपका फंड बहुत ज़्यादा फंस जाता है क्योंकि जो लॉट की वैल्यू है वो सात आठ लाख के आसपास होती है। अगर आपको आ, किसी की भी डिलीवरी लेनी है तो रफली आपको सात आठ लाख रुपए के आसपास होने चाहिए। ये थोड़ा सा ज़्यादा भी हो सकता है, ये थोड़ा सा कम भी हो सकता है, depending upon stock and its lot size. लेकिन जनरली आपको मिनिमम पाँच लाख के आसपास मिलेगा और मैक्सिमम तो दस लाख ग्यारह लाख भी मिल सकता है। तो इससे क्या होता है, इस इस स्ट्रेटजी में आपके सात आठ लाख रुपए फंस जाते हैं, जो कि कुछ लोगों को लग सकता है कि आप उनके फंड्स फंस गए हैं। कम फंड्स में कैसे डिलीवरी ले सकते हैं, ये दोस्तों अगला ऑप्शन आएगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं फर्स्ट बी के बारे में। फर्स्ट ए हमने डिस्कस कर लिया। फर्स्ट बी जो है बिल्कुल फर्स्ट ए जैसा है, थोड़ा सा मॉडिफिकेशन है। ये उन लोगों के लिए काम आ सकता है जिनका ब्रोकर फिजिकल सेटलमेंट नहीं करता है, या फिर अगर आप फिजिकल सेटलमेंट के जो चार्जेस होते हैं उनसे बचना चाहते हैं, क्योंकि काफ़ी चार्जेस लगते हैं दोस्तों फिजिकल सेटलमेंट। अगर आप ऑटोमेटिकली फिजिकल सेटलमेंट चाहते हैं बाय योर ब्रोकर तो उसमें काफ़ी ज़्यादा चार्जेस लग जाते हैं। तो अगर आप ये सारी चीज़ें अवॉइड करना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, जिस दिन एक्सपायरी है, जिस दिन एक्सपायरी है आपकी पोजीशन की, आपने किसी स्टॉक की पुट बेच रखी है और एक्सपायरी है, सपोज आज एक्सपायरी है, तो आज आपको इस पुट को, अगर ये इन द मनी है पुट, अगर ये पुट इन द मनी है तो आज इसको आपको लॉस में स्क्वायर ऑफ करना है। स्टेप नंबर वन क्या है, आपको इसको लॉस में स्क्वायर ऑफ करना है, क्योंकि इन द मनी है तो लॉस में ही होगी, तो आपको इसको लॉस में स्क्वायर ऑफ कर देना है। अब ये जो लॉस स्क्वायर ऑफ हो गया, ये कैसे कॉम्पनसेट होगा, आपको स्टेप नंबर टू लेना है और आपको इक्विटी से उतने ही स्टॉक्स बाय कर लेने हैं जितने लॉट्स आपने इसके इन द मनी पुट के बेच रखे हैं। सपोज करिए किसी का आपने एक लॉट बेच रखा है जिसका लॉट साइज है 250, तो आपको 250 शेयर्स इक्विटी से डायरेक्टली खरीद लेने हैं। अगर किसी का लॉट साइज कुछ और है तो उतना खरीद लेना है। अगर आपने दो लॉट्स बेच रखे थे इस पुट के तो आपको 250 इंटू टू पाँच सौ शेयर्स खरीदने पड़ेंगे एंड सो ऑन। अगर तीन लॉट्स खरीद रखे हैं आपने तो ढाई सौ इंटू तीन इतने स्टॉक्स आपको मार्केट से खरीदने पड़ेंगे। सो ये, ये भी एक तरीके से डिलीवरी ही है दोस्तों, क्योंकि आपने इन द मनी पुट को आपने स्क्वायर ऑफ कर लिया लॉस में और सीधे सीधे इक्विटी से शेयर्स उठा लिए। अगर आप इसको ऑटोमेटिकली आ, आपके ब्रोकर द्वारा होने देते तो वो भी क्या करता, वो भी क्या करता, आपकी इन द मनी पुट जो है एक्सपायर हो जाती और आपको जो डिलीवरी मिलती वो मिलती स्ट्राइक प्राइस पे। अब आपको लग रहा होगा कि इसमें तो मैंने इन द मनी पुट में लॉस बुक किया है, जबकि ब्रोकर तो उसमें लॉस वगैरह बुक नहीं करता है। तो दोस्तों इनडायरेक्टली आपका उसमें भी लॉस हो रहा है। मैं बताता हूं कैसे। सपोज करिए आपने किसी स्टॉक की सौ रुपए की स्ट्राइक प्राइस की पुट बेची, ठीक है, ये है स्ट्राइक प्राइस, और वो स्टॉक एक्सपायरी वाले दिन 95 पहुंच जाता है। और ये जो हमने सौ रुपए की पुट बेची थी, मान लेते हैं एक रुपए के प्रीमियम पे बेची थी, रफली इतना ही प्रीमियम होगा। सो अगर एक्सपायरी पे 95 पहुंच जाता है स्टॉक, और आपको पता है अगर आप ऑप्शन वन ए ऑप्ट करेंगे तो आपको सौ रुपए पे डिलीवरी मिलेगी। सो आपको जो इफेक्टिव प्राइस है पर शेयर वो कितना पड़ा, आप इसको लॉट साइज से मल्टीप्लाई कर लेना। सो सौ रुपए पे आपको डिलीवरी मिली, आपको एक रुपए का प्रीमियम मिला हुआ था, आपकी जो नेट कॉस्ट है वो कितनी पड़ी, 99। सौ रुपए पे डिलीवरी मिली आपको और एक रुपए का प्रीमियम मिल गया था जो आपकी जेब में गया। आपको इफेक्टिव कॉस्ट पर शेयर पड़ी 99 पर शेयर। अब आप इसको लॉट साइज से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। जबकि मार्केट में भाव क्या चल रहा है, मार्केट में भाव चल रहा है 95। इसका मतलब आपको करंटली चार रुपये पर शेयर का लॉस है, चार रुपये पर शेयर का लॉस है, इंटू आप इसको लॉट साइज से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, अगर आप ये ऑप्शन वन ए ऑप्ट करते हैं। लेकिन अगर आप ऑप्शन वन बी ऑप्ट करेंगे तो उसमें क्या होगा, आप ये जो पुट है सौ रुपए की स्ट्राइक प्राइस थी, ठीक है, और 95 पहुंच गया था शेयर, आप इस पुट को स्क्वायर ऑफ कर रहे हैं लॉस में, जिसका प्रीमियम कितना था, आपको प्रीमियम मिला था वन रुपये। अब आपको पता है एक्सपायरी वाले दिन जो पुट इन द मनी होगी उसमें सिर्फ और सिर्फ इंट्रिंसिक वैल्यू होगी। इंट्रिंसिक वैल्यू कितनी होगी, इन दोनों का डिफरेंस होगी। सो उस पुट का प्रीमियम रफली कितना होगा, रफली पांच रुपए के आसपास होगा।
सो आपको एक रुपये का प्रीमियम मिला था, आपने पाँच रुपये का प्रीमियम दे दिया, तो आपको यहाँ पे कितने का लॉस हुआ? चार रुपये का। चार रुपये का लॉस हुआ और आपको बाकी के शेयर्स जो आपने उठाए वो तो 95 पे उठाए। इसका मतलब 95 के हिसाब से आपको सिर्फ चार रुपये का नुकसान हुआ है। आपकी इफेक्टिव कॉस्ट यहाँ पे भी 99 आ रही है, 95 पे आपने ये शेयर खरीदे और एक रुपये का आपको यहाँ पे प्रीमियम मिला था और पाँच रुपये आपने दे दिए जब आपने पुट को स्क्वायर ऑफ किया। सो इफेक्टिव कॉस्ट यहाँ पे भी 95 प्लस फोर है, वहाँ पे भी इफेक्टिव कॉस्ट कितनी थी? 100 माइनस वन नाइन्टी नाइन ही थी। सो इसमें भी आपको अभी करंटली चार रुपये का लॉस होगा। जब ये शेयर्स बढ़ जाएंगे आगे चल के तो आपको इनमें प्रॉफिट हो जाएगा। सो ये हो गया option one A, option one B. दोनों तरीके मैंने आपको बता दिए कब क्या यूज़ करना है, आप उसको देख सकते हैं। ऑप्शन वन बी स्पेशली उन लोगों के लिए है जिनके ब्रोकर या तो फिजिकल डिलीवरी कराते नहीं है या फिर आप फिजिकल सेटलमेंट के चार्जेस से बचना चाहते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा चार्जेस होते हैं। तो दोस्तों जो ऑप्शन वन ए और वन बी थे उनको मैं बोलता हूं डायरेक्ट डिलीवरी, क्योंकि उसमें हम सीधे सीधे डायरेक्टली डिलीवरी ले रहे हैं। लेकिन उसमें दिक्कत क्या होती है, उसमें हमारा काफ़ी सारे फंड्स फंस जाते हैं। सात आठ लाख रुपए या किसी का लॉट साइज अगर बहुत ज़्यादा बड़ा है तो उसमें दस लाख रुपए तक फंस सकते हैं। और ये चीज़ किसी किसी को पसंद नहीं होती, वो चाहते हैं नहीं है कि उनका इतना पैसा फंस जाए, क्योंकि अगर इतना पैसा वहाँ फंस जाएगा तो आगे की option selling कैसे करेंगे। तो उसका एक और तरीका है जो है हमारा ऑप्शन नंबर टू, जिसको मैं बोलता हूँ इनडायरेक्ट डिलीवरी। इसको मैं बोलता हूँ इनडायरेक्ट डिलीवरी। अब ये स्टैंडर्ड टर्म्स नहीं है, इसीलिए इनको गूगल मत करने लग जाना, ये मैं ऐसे ही इनको नाम दे रहा हूँ जिससे कि आपको याद रहे। डायरेक्ट डिलीवरी में हमने ऑप्शन वन ए और ऑप्शन वन बी डिस्कस किया, वो है डायरेक्ट डिलीवरी। अब ये है इनडायरेक्ट डिलीवरी का तरीका। इसमें आपको दोस्तों क्या करना है, इसमें आपको स्टेप नंबर वन, एक्सपायरी वाले दिन उस पुट को स्क्वायर ऑफ करना है लॉस में, जैसे कि हमने ऑप्शन नंबर वन बी में किया था। आपको उस पुट को इन द मनी अगर है तो उसको लॉस में स्क्वायर ऑफ कर देना है। आपने स्क्वायर ऑफ कर दी, अब आपका उसमें लॉस बुक हो गया। एट द सेम टाइम आपको स्टेप नंबर टू में आपको क्या करना है, आपको अगले महीने का उसी सेम स्टॉक का फ्यूचर बाय कर लेना है। आपको फ्यूचर बाय कर लेना है। कितने लॉट्स बाय करने हैं फ्यूचर के? जितनी आपकी पुट इन द मनी हुई है। अगर एक लॉट इन द मनी हुआ है तो एक लॉट आपको फ्यूचर का लॉन्ग करना है। अगर दो, दो लॉट इन द मनी हुए हैं तो दो लॉट आपको फ्यूचर के बाय करने पड़ेंगे। जितने लॉट्स इन द मनी पुट के हुए हैं उतने ही लॉट्स आपको उस स्टॉक के फ्यूचर खरीदना है, वो भी अगले महीने की एक्सपायरी का। सेम एक्सपायरी का मत खरीद लेना क्योंकि वो तो उसी दिन एक्सपायर हो जाएगा। अगले महीने का हमें फ्यूचर खरीद लेना है। अब इससे हमें फायदा क्या है दोस्तों? फ्यूचर खरीदना बिल्कुल सिमिलर है कि आप पूरे लॉट साइज के बराबर इक्विटी से स्टॉक्स खरीद रहे हैं, उसके जैसा ही है बिल्कुल। अगर आपको ये चीज़ें समझ नहीं आ रही हैं तो व्हाट आर फ्यूचर्स वाली मेरी एक वीडियो है जो यहाँ पे आ रही होगी, आप वो देख सकते हैं, आपको समझ में आ जाएगा। तो फ्यूचर जैसे जैसे अगर आपका स्टॉक बढ़ेगा आपका फ्यूचर भी बढ़ेगा, और क्योंकि फ्यूचर का लॉट साइज भी आपकी पुट के बराबर है, इसका मतलब जितना आपके इक्विटी के शेयर्स बढ़ेंगे जिनकी आपने डायरेक्ट डिलीवरी ली थी उतना ही फ्यूचर बढ़ेगा। लेकिन फ्यूचर में फायदा क्या है दोस्तों? फायदा ये है कि आपके आठ दस लाख रुपए नहीं फंस रहे हैं इसमें। फ्यूचर के लिए सिर्फ आपको एक मार्जिन देनी है। वो मार्जिन कितनी हो सकती है? वो हो सकती है 1.5 लाख हो सकती है, 1.2 लाख हो सकती है, ये अलग-अलग हो सकती है अलग-अलग स्टॉक्स के लिए। लेकिन आपका जो सात आठ नौ लाख रुपए में काम हो रहा था, जो डिलीवरी इतने ज़्यादा फंड्स में मिल रही थी, वो आपकी डेढ़ सवा लाख में ही हो जाएगी।
और आपकी जो पुट इन द मनी हुई है उसका आपको बैकअप मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने फंड्स बचा सकते हैं और डिलीवरी भी ले सकते हैं। तो ये मैंने आपको तीन तरीके बता दिए हैं, एक बार मैं इनको समराइज भी कर देता हूँ। सो सबसे पहले हमने डिस्कस किया डायरेक्ट डिलीवरी और यहाँ पे हमने डिस्कस किया इनडायरेक्ट डिलीवरी। डायरेक्ट डिलीवरी में हमारे पास दो ऑप्शंस थे। एक तो था कि इन द मनी जो पुट हुई है उसको कुछ नहीं है, बस फंड्स ऐड करके रखने हैं उसमें और कुछ करना ही नहीं है, वो अपने आप पुट एक्सपायर हो जाएगी, ब्रोकर आपको ऑटोमेटिकली डिलीवरी दे देगा। इसमें तो सिर्फ हमारा काम है फंड्स ऐड करना, लेकिन इसमें आठ दस लाख रुपए चाहिए होंगे जितने का भी लॉट वैल्यू है। दूसरा ऑप्शन था कि जो इन द मनी पुट हुई है उसको आप एक्सपायरी वाले दिन इसमें स्क्वायर ऑफ करें लॉस में, और सेकंड स्टेप इसमें क्या लेना है आपको, इक्विटी से जितने लॉट आपके पुट के आपने शॉर्ट कर रखे थे उतने ही शेयर्स आपको इक्विटी में बाय कर लेने हैं। लेकिन इसमें भी आपके आठ दस लाख रुपए लगेंगे क्योंकि इक्विटी के शेयर्स बाय करने में उतना ही पैसा लगेगा जितने की लॉट वैल्यू है। लेकिन जो इनडायरेक्ट डिलीवरी है इसमें आपको क्या करना है दोस्तों, इसमें आपको स्टेप नंबर वन है कि आपको जो इन द मनी पुट हुई है उसको स्क्वायर ऑफ करना है लॉस में, और स्टेप नंबर टू है आपको अगले महीने का, अगले महीने की एक्सपायरी का फ्यूचर लॉन्ग करना है और उतने ही लॉट्स लॉन्ग करने हैं जितने लॉट्स आपने पुट के शॉर्ट कर रखे थे। सो इससे आपके काफ़ी फंड्स बच जाएंगे और आपकी डिलीवरी का काम भी हो जाएगा, जो कि आपका बैकअप ऑप्शन था इन केस आपकी पुट इन द मनी जाती है तो। आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, और अगर आपको कोई भी डाउट है इसमें किसी भी चीज़ को लेकर के आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपको डेफिनेटली रिप्लाई करूंगा। और फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो मैं लाइव तो आता ही रहता हूं, आप उसमें भी अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। Thanks for watching guys, I will see you next time.